हेलो दोस्तों, welcome back my channel. देखिए आज kalanchoe plant पे वीडियो है। देखिए मेरे kalanchoe में अभी फुल ब्लूमिंग पे आ गए हैं, कुछ कलियां हैं और कुछ अभी कलियां निकल के भी आ रही हैं और कुछ खिलने भी लग गई हैं। और देखिए ये मैंने कटिंग्स से तैयार किया था और ये एक पत्ती से भी ग्रो हो जाता है कटिंग से, तो बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। कहीं भी आप थोड़ी सी मिट्टी में इसकी कटिंग को टच कर दोगे तो वहीं से ही अपना रूट्स देना स्टार्ट कर देते हैं। तो आज इसकी ढेरों फ्लावरिंग कैसे आ रही है, मेरे यहाँ पे एक कलियाँ बनी हैं अभी। और ये मेरे दो वैरायटी है मेरे पास, हाइब्रिड और ये देसी। और देखिए हाइब्रिड वाला ये वाला तो मैंने अभी के ऐड किया है अपने गार्डन में और बहुत अच्छे से इस पर फ्लावरिंग भी आ रही है। धूप से थोड़ा फीका फीका कलर दिख रहा है, लेकिन इसका लाइट पिंक कलर है, बहुत ही प्यारा लगता है। फ़ोन में थोड़ा सा फीका आता है कलर। और ये मेरे देसी हैं जिनकी कटिंग भी बहुत अच्छे से चल गई है और कटिंग्स पे भी कलियां बहुत ही अच्छे से बनने लग गई हैं। और अब इनका टाइम इनका टाइम है अब जनवरी से लेके ये मार्च अप्रैल तक खूब ब्लूमिंग करेंगे, भर भर के ब्लूमिंग करेंगे। तो उसके लिए हमें ऐसा नहीं है कि पानी ही देते रहना है, उसके लिए हमें फर्टिलाइज़र का भी यूज़ करना है, बदल बदल के फर्टिलाइज़र देना है। जो अब की बारी में जो फर्टिलाइज़र दे रही हूँ वो ज़्यादा मात्रा में नहीं देना है, चुटकी के हिसाब से देना है। और चुटकी के हिसाब से ही दोगे तो आपके ये kalanchoe plant पे कलियां और फूल भर भर के आएंगे, अनगिनत फूल कलियां आएंगे। और इनकी थोड़ा ये पत्तियों को भी हटाते रहना चाहिए जो नीचे ज़मीन में टच हो के ख़राब हो जाती हैं, गल जाती हैं। थोड़ा उससे ऐसा है वो फंगस पकड़ लेती हैं, फिर मिट्टी में टच हो जाती हैं। तो अगर लगाएंगे तो हम ये नीचे की साइड से लगाते हैं, अगर ऊपर से ये टच हो जाती तो पूरे प्लांट को ख़राब कर देती है, फंगस लग जाता है। तो छोटी से छोटी कलियों पे भी देखिए किस तरीके से ये मेरी कली भरी पड़ी है। तो आज इसका ही मैं ट्रिक लेके आई हूँ। तो आइए आते हैं अपने टॉपिक पे जो आज मैं देने वाली हूँ, जिससे मेरे फूल और भी ज़्यादा मात्रा में आएंगे। तो ये है N P K ninety nineteen ninety nineteen nineteen. तो ये देख लीजिए आप। और ये फूलों में और इसको जैसे कि केमिकल वाले अगर हम तो यूज़ कर नहीं करते हैं, अगर फूलों के नीचे ही यूज़ करते हैं मैं तो फूलों के लिए। तो इसमें मैंने एक चुटकी के बराबर लिया था और एक लीटर पानी है। ज़्यादा मात्रा में हमें यूज़ नहीं करना है। अगर ज़्यादा मात्रा में हम यूज करेंगे तो इसका उल्टा रिजल्ट हमें देखने को मिल जाएगा, प्लांट ख़राब हो जाएंगे और फिर हमें ये अच्छा रिस्पॉन्स देने की बजाय ये हमारे यहाँ से प्लांट ही ख़त्म कर देगा। ज़्यादा नहीं यूज़ करना, बिल्कुल एक लीटर पानी में एक चुटकी जैसे डाल लो, एक ग्राम या दो ग्राम, ऐसे एक चुटकी में जितना भी आता है उस हिसाब से।
तो देखिए मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा दे दिया, ज़्यादा नहीं देना है, ड्रेनेज होल में होके फर्टिलाइज़र हमारा निकल जाता है। तो अब दूसरा काम हम इस पे ये है एप्सम साल्ट, इसका करूँगी मैं स्प्रे। तो इसको हम, इसको भी हमें एक चुटकी ही लेना है, थोड़ा सा फालतू ले लेंगे। देख लीजिए चम्मच में दो चुटकी के समथिंग ये मैंने ले लिया है। और एक लीटर पानी है इसमें भी, ये मेरी बोतल एक लीटर लीटर की है। तो इसी को मैं अच्छे से इसमें ऑब्ज़र्व कर लूँगी, थोड़ी सी हिला हिला के और थोड़ा सा, और इसको मैं स्प्रे करूँगी। और चारों तरफ से हमें स्प्रे कर देनी है पत्तियों पे, फूलों पे। अगर ये काम आप धूप में करोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, जितना भी फूलों पे पानी जाएगा वो सब सूख जाएगा। और इसी तरीके से मैं अपने फूलों के इस kalanchoe को करती हूँ। और इसी तरीके से ये देख, अभी तो कलियाँ हैं, जब खिलेंगी तो बहुत प्यारे लगेंगे। तो चलती हूँ, बताना वीडियो कैसा लगा है। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करें। Bye bye, take care.